पाट सत्रा निबंध लेखन ऐसी राइटिंग स्वतंत्रता दिवस हम प्रतिवर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं इस दिन हम उन तेश भक्तों को याद करते हैं जिन्होंने तेश को आसाथ करने में अपना यूगतान दिया इस दिन दिल्ली के लाल के लिए पर प्रधान मंत्रीची तिरंगा फेहराते हैं तिरंगी को 21 तूंपों की सलामी दी जाती है इस अफसर पर प्रधान मंत्रीची दीश के नाम संदीश देते हैं इसी प्रकार का कारिक्रम सबी राच्यों की राच्थानियों में भी होता है। इस अफसर पर स्कूलों में छंडा फेहराया जाता है तथा राश्रगान गाया जाता है। जगा जगा अनेक कारिक्रम तथा कवी सम्मेलन होते हैं। यह पर्व पूरे दीश में उत्सा के साथ मन पंद्रा अगस का पर्व मिल जुल कर रहने तथा देश की स्वतंत्रता की रक्षा करने की शिक्षा देता है। इसलिए प्रदिवर्ष उनका चन दिन 14 नवंबर बाल दिवस की रूप में मनाया चाता है। बाल दिवस के दिन विद्यालेयों में अनेक कारिक्रम होते हैं। इनमें चाचा नहरू के जीवन एवं कारियों की चानकारी दी चाती है। इन कारिक्रमों से हमें चाचा नहरू के समान आदर्श व्यक्ति बनने की प्रिर्णा मिलती है बाल दिवस वास्तव में बच्चों का दिन है बच्चे ही देश का भविश्य है बच्चों की उन्नती में ही देश और समाच की उन्नती है बच्चों की कल्यार के लिए प्रयास किया जाना चाहिए बच्चों को भी चाहि कि चाचा नहरू की जीवन से प्रिणना लेकर उन्हीं की समान, विद्वान, दीश भाक्त एवं श्रीष्ट भने। मेरी प्रिय अध्यापिका मेरी विद्याले में दस अध्यापिकाई हैं। वी सभी बच्चों को पहुत प्यार करती हैं। मुझे सबसे अच्छी अध्यापिका श्रीमती शीला सिंग लगती हैं। वह हम लोगों को हिंदी पढ़ाती हैं। श्रीमती सिंग बहुत ही मेहनती एवं प्रसन्चित महिला हैं। वह पाट पढ़ाने से पहले एक कहानी अवश्य सनाती हैं। सबी बच्चे ध्यान पूर्वक उनकी कहानी सुनते हैं वह पाट को रोचग धंग से पढ़ाती है यदि पाट समझ में ना आया हो तो उसे तुबारा समझाती है उनकी बातें सभी को अच्छे लगती है वह मेरी सबसे प्रिय अध्यापिका है